अगर आप भी बिग बॉस के फैन है तो आपने ये बात गौर की होगी कि लगभग हर दूसरे सीजन में भोजपूरी स्टार्स को भी कंटेस्टेंट्स के तौर पर लिया जाता रहा है ये सितारे इंटर्टेंट्मेंट तो करते ही है साथ ही साथ इनकी अपनी एक अच्छी खासी फैन फॉलोइंग होती है जिसका फाइदा शो के मेकर्स को होता है चलिए आज आपको बताते हैं अब तक बिग बॉस के कौन से सीजन में जमी किस भोजपूरी सितारी की महफिल संभावना सेट बिग बॉस के पहले सीजन की सफलता को देखते हुए फिर इसका दूसरा सीजन लाए गया इस बार सीजन में तड़का लगाने के लिए संभावना सेट को बुलाए गया संभावना की एंट्री के बाद शो की टीरपी में जबरदस्ट उचाल हुआ था ना सिर्फ अपनी अदाओं से बलकि संभावना ने अपनी बुलंद आवाज से भी खूब सुर्ख्यां बटोरी थी मनोच तिवारी बिग बॉस सीजन चार में इंट्री हुई भोजपूरी इंडस्री के सबसे पुराने सिंगर और अक्टर मनोच तिवारी की मनोच तिवारी के अंदाज और उनकी भाशा शैली ने उन्हें घर घर में और भी ज्यादा प्रसिद्ध कर दिया उन्होंने बिग बॉस के घर में अपनी एक अलग जगे बनाई और लुगों का दिल जीतने में कामियाब रहे निरहुआ प्रसिद्ध भोजपूरी गायक और अभिनेता दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ बिग बॉस सीजन 6 के प्रति भागी रहे थे इन दिनों भले ही निरुआ बीजेपी के मुखर नेताओं में शामिल होते हों लेकिन शो के दौरान उनकी सादगी ने सभी का दिल जीता था मुनालिसा अंतरा बिस्वाज जिने हम सब मुनालिसा के नाम से जानते हैं मुनालिसा अब तक लगभग 125 भोजपूरी फिल्मों में काम कर चुकी है मुनालिसा ने बिग बॉस के दसवे सीजन में हिस्सा लिया था और उनको काफी पसंद किया गया था दीपक ठाकुर बिग बॉस के 12 सीजन में महफिल जमाने के लिए गायक दीपक ठाकूर को बुलाय गया था दीपक ने अपने अंदास से दर्शकों को खूब हसाय था बिहार के एक छोटे से गाओं के रहने वाले दीपक आज म्यूजिक जगत में जाना माना नाम है खिसारी लाल यादव बिग बॉस 13 में भोजपूरी सूपरस्टार खिसारी लाल यादव ने एंटरी की थी हलाकि शुरुवात में घर में वो बिल्कुल एंटरेनिंग नहीं दिखाई दिये धीरे धीरे वो ट्रैक पर आने लगे थे लेकिन बात नहीं बन पाई और उन्हें घर से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था अब इस खबर के बाद कमेंच करके हमें जरूर बताईएगा कि आपका पसंदीदा कौन सा इसा भूचपूरी सितारा है जिसने बिग बॉस के घर में एंटरी की थी